इस वीडियो में बात करेंगे आरआरसी ग्रुप डी का जो अभी एग्ज़ाम डेट एग्ज़ाम हो रहा है अभी, और जो एग्ज़ाम हो चुके हैं उसके कट कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, कितना कट ऑफ जा सकता है और पिछली बार कट ऑफ कितना था और 2018 में जो वैकेंसी आए थे और ये जो 2019 में वैकेंसी आए थे इसका कट ऑफ कितना रहेगा और general OBC E W S C S T का कट ऑफ कितना रहेगा, बात करेंगे। पूरी डिटेल में वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस आरआरसी ग्रुप डी जो 2018 में वैकेंसी आए थे वो बासठ हज़ार थी वैकेंसी, और जो आरआरसी ग्रुप डी 2019 में जो वैकेंसी आई थी उसमें एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी समथिंग था, और उसमें जो 2018 में जो फॉर्म भरे गए थे एक करोड़ उन्यासी लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे, और दो हज़ार अट्ठा जो उन्नीस में वैकेंसी आई थी उसमें एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं। उसमें जो परसेंटेज था, उपस्थिति थी लड़कों का, उसमें 2018 में पचहत्तर परसेंट थी और 2019 में 50 परसेंट के आसपास अटेंडेंस है। और कट ऑफ के बारे में बात करें तो इसका जो दो जो दो हज़ार अठारह में था वो सेवेंटी फोर के आसपास में था ओवरऑल कट ऑफ। और इस बारे में बात करें तो इसमें 2018 में आप लोगों को कट ऑफ यहाँ थोड़ा लो देखने को मिला, क्योंकि उससे पुरानी जो वैकेंसी थी समथिंग करीब तीन से चार लाख वैकेंसी थी, उसमें जो टॉपर्स जो स्टूडेंट जो तैयारी करने वाले काफ़ी अच्छे स्टूडेंट वो ज्वाइनिंग कर चुके हैं। और इसमें हाई कट ऑफ देखने को नहीं मिलेगा आप लोगों को, सिक्सटी टू से सिक्सटी फाइव के नॉर्मलाइज स्कोर आप लोगों को देखने मिलेगा। ये नॉर्मलाइज स्कोर के बारे में बात कर रहा हूँ, इसमें सिक्सटी टू से सिक्सटी फाइव जनरल आप हैं, और सभी कैटेगरी में इसमें एक दो नंबर कम आप लोग इसमें कर सकते हैं, इसी के आसपास ही कट ऑफ रहेगा आप लोगों का। और इससे हाई तो नहीं जाएगा, इससे कम हो सकता है, मगर इससे हाई नहीं जाएगा। और ओबीसी के बारे में यही समथिंग साठ के आसपास ही रहेगा। ईडब्ल्यूएस का भी ओबीसी और ईडब्ल्यूएस लगभग सेम ही रहेगा। और एस सी एस टी में तो आप लोगों को और इसमें और भी लो जा सकता है, इसमें पचास के समथिंग आसपास में ही जा सकता है। और यही कुछ अपडेट था। Thank you, जय हिंद।